इस इस जियर और यूर वाचिंग वर्क एट आवर जोब एलफुल गाइस आज की जोब जोब होने वाली है कमाल की जोब होने वाली है मतलब यह की पर्माल जोब आपको इस काम के लिए अगर एक बार जोइन हो जाते तो कोई भी निकाल नहीं सकता जब तक आप ना चाहे पांच से साथ साल कर सकते हैं क्योंकि यह जो भी ऐसी है तो गाइस इसकी जोब की टिटेल देने से पहले एक चोटी सी रिक्वेस्ट अगर आप चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें पास वाले बेल आइकन को हिट कर लें ताकि नहीं नहीं अपडेट आप त स्टाप्र अगर जो बड़ा रता बड़े बड़े मौल से इसका है कि मैं स्टाप की रिकार्मेंट है कि है कि मैं अ किलो केशंट नहीं चाहिए और सब्सक्राइब क्या रहेगा कि अंदर में जो कस्टमर आता है उसको अटेंड कर ना हेवी काम कुछ भी नहीं है बहुत ही इजी काम है अच्छा काम है और बहुत ही ऑफिसल काम है कस्टमर को अटेंड करना वोले तो सूपर मार्केट में जैसा कि आप जानता ही है सेल्फ रहता सब कुछ कस्टमर अपने आप आता है आइटम उठाता है पिक करता है बिलिंग के क अधर में जो काम रहता हो कुछ भी हएर काम नहीं रहता है और करंधर तोHO तोड़ा बहुत हो इसके मामने में धायर थोगाएफ पड्यान नहीं चाहिए इस खाम के लिए क्योंकि जब वो बंदा रहेगा तो खुद को नहीं मालूम रहेगा कि प्रोड़क्ट और यह आइटम कौन सा तो कस्टोमर को क्या हेल्प करेगा तो इसके लिए थोड़ा बहुत मिनिममम दोनों रहता मेल बीचाहिए अगर लोकल्स है तो भी चलेगा अगर बैंगलोर वाला होना चाहिए मतलब यहां पे इस्टे होना चाहिए वह यहां पर आड़ी रहता रहना चाहिए वैसा और room और food की facilities में नहीं देती company room आपका और food खाना job भी है सब कुछ आपका क्योंकि ये permanent jobs जो रहती है ना ये company कभी भी जो अपनी तरब से food और वो सब facilities नहीं देती है और अच्छी jobs रहती है जो है आप मैं एक साल, दो साल, तीन साल जो है जब मर्जे तब अपना छोड़ सकते हैं और कोई भी आपको निकालने माला नहीं है उस माकाम में तो गाइस अच्छी job और हर एक 6 महीने में 7 महीने में आपकी salary increase होती है इसमें जैसे जैसे आपका experience level बढ़ता है आप अब भी आये एक महीना दो महीना काम किया उसमें कितना सीखा ती महीने में बात कितना सीखते हैं तो दीरे-दीरे आपकी salary increase करती है और इसमें salary कितनी रहती कि क्लाइन की तरब से अभी ये clear नहीं किया गया है रिजन यह रहता है कि depend on आपकी experience के उपर आपकी इतना experience वाले हैं वह आप एक बार आएंगे मेरे साथ इंटर्यू अटेंड कीजी इंटर्यू में आपकी salary fix होती है और timing तो आपको पता ही है वैसे general time जो है 11-12 गंड़ा रहता है लेकिन यहां पे हमारी तरब से company ने कम करवाके जो है सिर्फ और सिर्फ 10 गंड़ा duty किया है यह गंड़ा break का मिला के आपका 9 गंड़ा count होता है और हपते का एक week of रहता है जो आपको Saturday Sunday छोड़ के किसी भी एक दिन ले सकते हैं तो गाइस बहुत ही अच्छी जोग बहुत ही अच्छी opportunity वाले जोग जो जो candidate interested है वो मुझे whatsapp पे I am interested in store stop करके mention करके अपना resume share करें और गाइस एक और important बात कि कभी भी जो है ना पार को सीरियस होके काम करें अगर आप एक जगा अकम्पन्सेशी काम करें तो आपको समें crowd होती है उसमें बड़ोतर हुती है आपकी क्रोफ इक आयौत होती है तो आप की सेलरी बी भीू del कि उसमें अप 6 महीने यहां करें न कई दूसरी कमपनी तो आपको growth होती है ना आपकी salary increase होती है हाँ आपको pats से बहले अच्छे से मिल जा लेकिन उसमें आपको नधा experience मिलता है ना आपकी growth होती है तो गाइस इस चीज़ का दियान रखे और जो जो सीरियस इंडिरेट है वही मुझे रजीम और वाटसेप करें और वही मुझे कोल करें टाइम पास करने के लिए कभी मेरे पास कोल ना करें दिन में 100-200 कोल आते हैं अटेंड करना मुस्किल हो जाता है रिस्पोंस देना मुस्किल हो जाता है क्योंकि फाल्दू लोग बहुत होते उसमें और यूट्यूब पर कोमेंट से इतने बड़े-बड़े करेंगे कि पुछो मत सर यह हो जाएगा सर वो हो जाएगा सर लड़के फश जाते हैं सर यह हो मतलब क्या भोलना उनका मतलब भासन देंगे यूट्यूब पर की जैसे नेता लोग हो एसे से भासन देंगे और जब काम की बारी आती है ने तो कोई आता नहीं और कोई करता नहीं यह सब जो है न क्या बहुत है ना फेक की दुनिया में चले जाते है जहाँ चको चांद जहाँ मलब चक्मक जादा लेती ना जहां उजाला जादा दिखता है वहां चले जाता है और बाप्रे वहां इतना मिलता है यह फेस्टी वह लेकिन रियल में जो है ना देने के टाइम जब बारी आती है तो वही देता है जो मार्केट में रीत है जो मार्केट में जो प्राइट चलता है एक्चुल में जो मार्के है लास्त में उतना ही पे होता है जितना वो बोला जाता है या फिर मालों कोई 13-14,000 रिवे दे भी देता ना तो वो जो पर्मानेंट नहीं रहती है एक मैन दो मैन आप से करवाएंगे कुछ भी रिजन बोलके आपको निकाल दिया जाएगा तो फ्रेंड्स इस चीज का धियान रखें और आउट टॉप स्टेशन वालों के लिए रूम की विवस्ता सबसे पहले रहती है वो बंदा कहां से आता कि अतनी तकलीप से आता है तो हम लोगों कोई पता रहता है और उनको कैसे कैसे स्टेशन पर क्या क्या जहरना पड़ता है तो गाइस इस चीज का धियान रखें और स्टोप स्टेशन वाले थ अच्छा वीडियो काई सेर करना कभी न भूले और सब्सक्राइब करना तो कभी न भूले फ्री का जोब आपसे भी रुपए नहीं लिए जाता किसी भी चीज का जहां तिन तिन चार्चला जार रुपए फॉर्म के नाम पर जो है आपका जोइनिंग के नम पर लिए जाता ठीक है गाईस तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में कुछ अच्छी जोब के साथ तब तक के लिए बाई बाई टेक केर